सलमान खान का मोस्ट पॉपुलर और कॉंट्रवर्शिल शू पिक पॉस सीजन 14 लगातार दर्शकों को एंटरेन कर रहा है। जब से घर के अंदर एंट्री हुई है मशूर एक्टरस राखिस सावंत की। तब से राखिस सावंत अपने दर्शकों को हसाती हुई नजर आ रही है और उन्हें जम कर एंटरेन भी कर रही है। लेकिन हाल ही के एपिसोड में राखिस सावंत का इस पुकी अफ़तार देखने को मिला जो के फैंस को काफी पसंद आ रहा है। लेकिन राखिस सावंत के इस अफ़तार को देखने के बाद घरवाले सहमे हुए नजर आ रहे हैं। जिहां दोस्तों जानकरी के आपको बता दें कि बीते गुरुवार के एपिसोड में राखिस सावंत के अंदर जूली नाम की आत्मात देखने को मिली। राखिस सावंत की हरकते देखने के बाद घरवाले भी डर जाते हैं। इस अफ़तार को लेकर खुलासा किया है उनकी पती रितेश ने। जीहाँ दोस्तो रितेश ने एक ऐसा स्टेटमेंट दिया है जिससे जानने के बाद लग रहा है कि राखी के पती रितेश इस बारे में बखुवी जानती हैं आएए आपको बताते हैं कि आखिर्कार रितेश ने क्या कहा है रितेश ने अपने इंट्रिव्यू में राखी को लेकर कहा है कि ये बहुत ही फ़ानी है लेकिन कोई नहीं राखी के सिर का भूत मैं ही केवल उतार सकता हूँ और इसके बाद रितेश हस्ते हुए नजर आए सोशल मीडिया पर राखी के इस लूप को देखने के बाद फैंस भी अपने अपने प्रतिक्रियाएं दे रहे हैं और राखी का अलग-अलग अन्दाज शो में देखने को मिल रहा है जो कि फैंस को काफी पसंद भी आ रहा है हमारे इस खास रिपोर्ट में इतना ही तब तक के लिए आप देखते रहे है नेक्स्ट नाइन लाइफ